नमस्कार दोस्तों, आप लोगों ने इस वीडियो के इंट्रो में देखा होगा कि Pakistani Media ने दावा किया है कि shaheen shah afridi कभी भी देश के साथ गद्दारी कर सकता है। उसने बोला है कि मैं पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड को बर्बाद कर दूंगा और कभी भी पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड के साथ कुछ भी कर सकता हूं, कुछ भी गलत कदम उठा सकता हूं। दोस्तों, मैं आप लोगों को बता दूं कि यह मामला ऐसा इसलिए हो रहा है क्योंकि कुछ दिन पहले बाबर आजम को कप्तानी से हटाकर shaheen shah afridi को कप्तान बनाया गया था। अब पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड द्वारा shaheen shah afridi को कप्तानी से हटाकर फिर बाबर आजम को कप्तान बनाया गया है। पीसीबी के इस निर्णय से shaheen shah afridi बहुत ही नाराज़ है और पीसीबी ने यह भी दावा किया था कि shaheen shah afridi ने खुद ही कप्तानी छोड़ी है और उसने बोला है कि मैं बाबर भाई की कप्तानी में खेलना पसंद करता हूं और मैं एक्सेप्ट करता हूं कि बाबर भाई कप्तानी करें। यह बात जब shaheen shah afridi को पता चली तो उसने बोला मैं तो ऐसा कहा ही नहीं है और मैं कप्तानी भी नहीं छोड़ रहा हूं। फिर भी पीसीबी के द्वारा बाबर आजम को कप्तान बना दिया गया, जिसके बाद shaheen shah afridi ने एक पोस्ट लिखा कि मेरे पेशेंस का गलत फ़ायदा ना उठाया जाए, मैं पाकिस्तान क्रिकेट के साथ कुछ भी कर सकता हूं यदि मेरे साथ ऐसा किया गया। क्योंकि उसका कहना था कि मैं तो ऐसा कोई स्टेटमेंट दिया नहीं हूं कि मैं बाबर के कप्तानी में खेलूंगा। दोस्तों चलिए आगे देखते हैं क्या रिएक्शन है Pakistani Media का shaheen shah afridi के स्टेटमेंट के बारे में। लोगों ने इस वीडियो में देख लिया होगा कि Pakistani Media ने भी shaheen shah afridi को लेकर काफ़ी चर्चा की है और कुछ Pakistani Media वालों का कहना है कि shaheen shah afridi के साथ ऐसा नहीं करना चाहिए था, क्योंकि जब उसको कप्तान बनाया गया था तो उसको कुछ मौके देना चाहिए थे, लेकिन shaheen shah afridi को सिर्फ एक सीरीज में मौका दिया गया, उसके बाद फिर उससे कप्तानी छीन ली गई। ये उसके साथ जाती हुआ है। वहीं पर कुछ Pakistani Media वालों का ये भी कहना है कि बाबर आजम को जब कप्तानी पद से हटाया गया था तब ये बताया गया था कि बाबर आजम कप्तानी के लायक नहीं है, तो फिर क्यों दोबारा बाबर आजम को ही कप्तान बनाया जा रहा है। दोस्तों ये पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड की बात करें तो यह कोई क्रिकेट बोर्ड नहीं, यह एक नौटंकी बोर्ड है। यहाँ हमेशा कोई ना कोई नौटंकी लगी रहती है और Pakistani Media भी उस नौटंकी में नमक छिड़कने का काम ही करती है, क्योंकि खिलाड़ियों का तो वैसे ही जला रहता है और उस पर Pakistani Media कुछ नमक छिड़क दिया करती है। अब Pakistani Media shaheen shah afridi के स्टेटमेंट को लेकर यह बता रही है कि shaheen shah afridi देश बेच सकता है, shaheen shah afridi देश के साथ गद्दारी कर सकता है, लेकिन shaheen shah afridi ने ऐसा कुछ नहीं लिखा था। उसने बस ये लिखा था कि मेरे पेशेंस का गलत फ़ायदा न उठाया जाए, नहीं तो जब मैं मुंह खोलूंगा तो काफ़ी चीज़ें खुलकर सामने आएंगी जो पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड के हित में नहीं होंगी। तो इसलिए मैं पीसीबी से ही गुजारिश करता हूं कि वो मेरे बारे में कुछ भी ना बोले, कुछ भी न लिखें, क्योंकि पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड ने ये लिखवाया था कि शाहीन शाह अफरीदी ने खुद कप्तानी छोड़ा है और वो बाबर आजम की कप्तानी में खेलने के लिए खुशी जाहिर की है, जो कि शाहीन शाह अफरीदी ने बोला था कि मैंने ऐसा कुछ नहीं कहा है। तो दोस्तों यही सब मामले हैं इस पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड में और खिलाड़ियों की आपस में ही नहीं बन पा रही है। ऐसे में पाकिस्तानी मीडिया भी कह रही है कि खिलाड़ियों का जब आपस में ही नहीं बनेगा तो फिर देश के लिए क्या खेलेंगे। कोई अपने टीम के बारे में कुछ बोल रहा है, कोई कुछ बोल रहा है, इनकी एक मत राय ही नहीं है, टीम के बारे में सोच ही नहीं रहे हैं। दोस्तों मैं इस पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड को एक ही सलाह देना चाहूँगा कि यदि तुम शाहीन शाह अफरीदी को कप्तान बनाए थे तो उसे दो तीन सीरीज में कम से कम मौका देना चाहिए था। तुम लोगों ने ऑटोमेटिक उसको कप्तानी से हटाकर गलत तो किया ही है। दोस्तों आप लोगों का इस मामले में क्या राय है कमेंट बॉक्स में ज़रूर मेंशन कीजिएगा और हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा।